नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel MS digitals में। आज के इस वीडियो में हम आपको जो मैरिज सर्टिफिकेट होता है वो आप घर बैठे ऑनलाइन कैसे डाउनलोड करेंगे वो तरीका बताने वाले हैं। तो उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आएगा। वीडियो यदि अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो यदि आपने ऑनलाइन आपका जो विवाह पंजीयन है वो करवाया हुआ है तो नगर पालिका में यदि आपने करवाया है तो आप कैसे डाउनलोड करेंगे सर्टिफिकेट, उसके लिए आपको कुछ नहीं, सबसे पहले तो आपके पास एक सर्टिफिकेट नंबर होना चाहिए जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है। उसके लिए सबसे पहले आपके पास आपने जो पंजीयन करवाया है वो पंजीयन नंबर, वो जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपके पास होना अनिवार्य है, तभी आप डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर दूसरा तरीका है, यदि आपका सर्टिफिकेट गुम गया है, मिस हो गया है तो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपके पास सर्टिफिकेट की कॉपी होना चाहिए, वो कॉपी यदि आपके पास है तब भी आप यहाँ से अपना सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकेंगे। तो चलिए, इसके लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, चलिए शुरू से बताते हैं हम आपको। इसमें सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है और गूगल पर आपको सर्च कर लेना है एम पी ई नगर पालिका। ये देखिए, इस तरह से आप एम पी ई नगर पालिका यहाँ पर टाइप कर लेंगे और टाइप करने के बाद इसे सर्च करेंगे। मोबाइल पर भी कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है डेस्कटॉप लैपटॉप पर करें, मोबाइल पर भी आपको गूगल ओपन कर लेना और गूगल पर नग, ई नगर पालिका जो है एम पी ई नगर पालिका लिखकर सर्च कर लेना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे, देखिए आपको सबसे पहली वेबसाइट दिखाई देगी W W dot M P E नगर पालिका dot G O V dot in. यहाँ पर एम पी ई नगर पालिका पोर्टल होम ये जो लिखा हुआ है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये देखिए ये आपके सामने होम पेज ओपन हो जाएगा एम पी ई नगर पालिका की वेबसाइट का। अब यहाँ पर बहुत सारी सर्विसेज हैं। ये देखिए, आप जब यहाँ जाएंगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें दिखाई देंगी। आपको क्या करना है, यहाँ जो ई सर्विस दिखाई दे रहा है ये देखिए, आपको ई सर्विस वाला ऑप्शन पे जाना है, कर्सर रखना है और नीचे की तरफ आना है बगैर कर्सर हटाए, और ऐसा स्क्रॉल डाउन कर लेना है। जब आप यहाँ पर स्क्रॉल डाउन कर लेंगे तो यहाँ जो ट्रैक स्टेटस का ये जो ऑप्शन है इस पर देखिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा डाउनलोड मैरिज सर्टिफिकेट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। थोड़ा हम नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कर देते हैं। यहाँ पर देखिए गेट सर्टिफिकेट का एक ऑप्शन है, डाउनलोड मैरिज सर्टिफिकेट लिखा हुआ आ रहा है, गेट सर्टिफिकेट। यहाँ पर आपसे एक एप्लीकेशन नंबर मांग रहा है और गेट सर्टिफिकेट पर क्लिक करने के लिए कह रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर फिल कर देना है। यदि आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है तो ठीक है, नहीं है तो यदि आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप सर्टिफिकेट में अपना ये एप्लीकेशन नंबर कैसे पता करेंगे वो भी हम आपको बता देते हैं। चलिए सबसे पहले देखिए आपके सामने इस तरह से ये एक नंबर लिखा हुआ है, सर्टिफिकेट नंबर। इसमें यहाँ पर ये जो भाग में आपको ये जो दिखाई दे रहा है ये जो है यही आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है। आपका जो ईयर लिखा हुआ है, ईयर के पहले जो नंबर लिखा हुआ नंबर होता है वही आपका एप्लीकेशन नंबर है। तो आपको क्या करना है, वही एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर फिल कर देना है और यहाँ से गेट सर्टिफिकेट पर क्लिक कर देना है। चलिए हम आपको ये सारा प्रोसेस एक करके भी दिखाते हैं। हमारे पास एक एप्लीकेशन नंबर है जो हम आपको यहाँ पर फिल करके दिखाएंगे। चलिए एक एप्लीकेशन नंबर लिख लेते हैं।
ये देखिए, ये हमने एक एप्लीकेशन नंबर लिख लिया यहाँ पर। अब हम गेट सर्टिफिकेट इस पर क्लिक करेंगे। ये देखिए, अब यहाँ पर क्या हमारा पॉपअप ओपन नहीं है, तो यहाँ पर हम ये जो पॉपअप दिखाई दे रहा है, ये देखिए, इसे यहाँ पर ऑलवेज ओपन कर लेंगे। पॉपअप जो है ये हमारा ब्लॉक था, इसे अनब्लॉक कर देंगे हम, यहाँ पर अलाउ कर लेंगे और यहाँ पर डन पर क्लिक कर देंगे। अब हम फिर से एप्लीकेशन नंबर लिख लेते हैं। एप्लीकेशन नंबर लिख लिया। अब गेट सर्टिफिकेट इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही करेंगे, यदि आपका जो पॉपअप है वो अलाउ कर रखा है आपने, तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो इस तरह से आपके सामने डाउनलोड हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो एकदम आसानी से आप घर बैठे आपका जो सर्टिफिकेट है वो डाउनलोड कर सकते हैं। हमें उम्मीद है हमारी ये जो बताई हुई जानकारी है आपको ज़रूर पसंद आई होगी और घर बैठे आप अपना सर्टिफिकेट इस तरह से डाउनलोड कर पाएंगे। वीडियो और जानकारी यदि अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, ताकि दूसरे लोग भी अपना गुम हुआ सर्टिफिकेट या जो भी निकालना चाहते हैं, नया है तो नया निकाल सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, ताकि आपको ऐसी ही जानकारियाँ मिलती रहें। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छी सी नई जानकारी के साथ।